हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, TATA MOTORS के लिए दो बहुत अच्छी न्यूज़ आते हमें देखने को मिल रही है। अब इस न्यूज़ को देख के TATA MOTORS के जो शेयर होल्डर है वो बहुत ही खुश होंगे। क्यों? क्योंकि बहुत ही शानदार ये न्यूज़ आई है। अगर आप देखेंगे तो मार्केट में अभी काफ़ी प्रेशर है, मार्केट अभी काफ़ी वॉलेटाइल देखने को मिल रहा है, क्योंकि एक बार देखा जाए तो मार्केट में सभी जगह से पूरे ग्लोबली मार्केट से नेगेटिव न्यूज़ आ रही है, लेकिन TATA MOTORS के लिए दोस्तों ये दो न्यूज़ बहुत अच्छी आते देखने को मिली है। तो चलिए फटाफट से कवर कर लेते हैं ये दोनों ही न्यूज़ को। उससे पहले मैं आप लोगों को बोलना चाहूँगा, अगर आपने हमारे चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करिए, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार का अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो चलिए सबसे जो फर्स्ट न्यूज़ है पहले उसको कवर कर लेते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हो मनी कंट्रोल की साइट के ऊपर मैंने आप लोगों को लाया हूँ, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये न्यूज़ दोस्तों कल का हमें देखने को मिल रहा है 17 फरवरी का, ठीक है। आप देख सकते हो जो जे एल आर का TATA MOTORS का सबसे इंपॉर्टेंट वाला बिजनेस है, उनने दोस्तों नेविडिया के साथ क्या किया है, एक डील किया है, ठीक है। और जेपी मॉर्गन ने उस पर बुलिश व्यू भी दिया है। अब दोस्तों ये जो एनवीडिया है, ठीक है, एनवीडिया ये डील किस लिए हुआ है और जे एल आर के साथ इसने ये डील क्यों किया है, तो वो नीचे पूरी डिटेल में अपन न्यूज़ को देखते हैं। तो आप देख सकते हो दोस्तों जो ये कंपनी है, ठीक है, मतलब इन्होंने पार्टनरशिप किया है, ठीक है, जैगुआर एंड लैंड रोवर से, ठीक है, मल्टी ईयर स्ट्रेटजी से रिलेटेड ये पार्टनरशिप हुआ है। क्यों? क्योंकि देखिए the world largest product of graphic and artificial intelligent chip Nvidia, मतलब दोस्तों ये इस प्रकार का काम करती है। तो आपने देखा होगा कि अभी यूएस में ऑटो ड्राइविंग सिस्टम वाली कार आ चुकी है जो अपने आप पार्क भी हो जाती है दोस्तों, ठीक है, ये सब सिस्टम है ना वो उसमें आ जाते हैं। तो जो एनवीडिया है, ठीक है, एनवीडिया ये इसी के कारण ही क्या किया है, एनवीडिया से जे एल आर के रिलेटेड पार्टनरशिप किया है, ये टाई अप हुआ है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर भी वही लिखा है, J L R to join development and driving next generation, next generation जो आने वाले जनरेशन में हो सकता है 2025 2030 में ये जनरेशन आ जाए। ऑटोमेटिक ड्राइविंग सिस्टम, ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि ऑटोमेटिक ड्राइविंग सिस्टम जो है, ठीक है, उसके रिलेटेड ही यहाँ पर क्या देखने को मिल रहा है, ये दोस्तों टाई अप होते देखने को मिल रहा है। और A I enable service for the customer of the car maker, ठीक है, ये इस प्रकार की सर्विस भी प्रोवाइड करेगी। उसके साथ ही अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर दोस्तों बताया गया है कि starting 2025 all new J L R vehicle, मतलब TATA MOTORS की तरफ से पहले ही अपडेट आ चुका है कि जे एल आर में दोस्तों ये जो फीचर है ये 2025 से आना चालू हो जाएंगे, ठीक है। उसके साथ ही अगर आप देखेंगे उसके साथ ही अगर आप देखेंगे तो 2025 के बाद जितना भी दोस्तों जे एल आर का न्यू जे एल आर व्हीकल आने वाला है, ठीक है, एनवीडिया उसमें अपने सर्विस प्रोवाइड करेगा, ड्राइविंग सॉफ्टवेयर, ठीक है, उसके बाद जो प्लेटफॉर्म रहेगा ड्राइविंग वाइट, ठीक है, उसके साथ ऑटोमेटिक ड्राइविंग पार्किंग सिस्टम, ये बहुत अच्छी रहने वाली है। अब दोस्तों देखिए आने वाले 2-3 साल में ही क्या होगा, ये प्रोजेक्ट स्टार्ट होगा। लेकिन दोस्तों 2-3 साल आप में अगर आपने स्टॉक में इन्वेस्टमेंट किया या करना चाहते हो तो आपको लॉन्ग टर्म के लिए ही खेलना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि दोस्तों ये तो है नहीं कि आज ये न्यूज़ आया, कल स्टॉक बड़ा बन गया, फिर उसके बाद दोस्तों ये कंटिन्यूसली भागता चले जाएगा। कल आज ये बड़ा होगा, कल ये डेफिनेटली नीचे भी आएगा, क्योंकि दोस्तों ये प्रोजेक्ट लॉन्ग टर्म का है। जैसे जैसे दोस्तों लॉन्ग टर्म में ही जे एल आर अपना ग्रोथ करेगा, एनवीडिया वाला जो ये फीचर आएगा, ठीक है, पार्किंग सिस्टम जो ऑटोमेटिक होगा, ठीक है, ड्राइविंग असिस्टेंट सिस्टम आने वाला है, उसके साथ ऑटोमेटिक ड्राइविंग भी होगा, ठीक है। जब ये फीचर आने लगेंगे कार्स में, ठीक है, तो इनकी डिमांड मार्केट में कैसी रहेगी ये भी देखने वाली बात रहेगी, ठीक है, उसको उसकी परचेसिंग मार्केट में कैसी रहेगी ये भी देखने वाली बात रहेगी। तो मतलब सीधा-सीधा फोकस आ जाता है लॉन्ग टर्म। तो लॉन्ग टर्म आपने सुना है तो वही लॉन्ग टर्म के लिए दोस्तों आपको फोकस करना पड़ेगा, ठीक है। चलो नीचे भी कवर करते हैं। अब जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है, यहाँ पर डेप्ट से रिलेटेड भी कुछ अपडेट आया है, मतलब कर्जे से रिलेटेड। TATA MOTORS ने खुद ने कमेंट करके बोला था कि हम 2 से 3 साल में एकदम जीरो नेट डेट वाली कंपनी बन जाएगी, मतलब हमारे ऊपर कर्जा एक भी रुपए का नहीं रहेगा। तो ऐसे ही इनका ट्रैक रिकॉर्ड चलते देखने को भी मिल रहा है, तो यह हमारे लिए बहुत अच्छी बात है। आने वाले 2023 2024 तक क्या हो रहा है दोस्तों, TATA MOTORS कर्जा मुक्त हो रहा है। तो सबसे बड़ी बात शेयर होल्डर के लिए ये देखने को मिलेगी। उसके बाद जो भी प्रॉफिट होगा वो पूरा दोस्तों TATA MOTORS के जेब में जाएगा, या जो भी लॉस होगा वो पूरे TATA MOTORS के जेब में जाने वाला, ना तो किसी को देना ना किसी से लेना। ये बहुत बड़ा दोस्तों यहाँ पर TATA MOTORS की तरफ से अपडेट आते देखने को मिला है। उसके साथ ही अगर आप देखेंगे तो TATA MOTORS दोस्तों यहाँ पर और भी कुछ चीज़ें बोल रहा है, जैसे कि आप देख सकते हो TATA MOTORS head has indicator, indication, मतलब ये एक इंडिकेशन दे दिया है कि वो आने वाले समय में लॉन्च करेगा 10 नई इलेक्ट्रिक कार, ठीक है। क्यों करेगा दोस्तों? क्योंकि ये एकदम पूरा मार्केट क्या करना चाहते हैं, कैप्चर करना चाहते हैं, द मेजर शेयर, मतलब मार्केट अगर ये कैप्चर कर लेंगे दोस्तों फटाफट अपनी नई इलेक्ट्रिक कार को लॉन्च करके, तो डेफिनेटली दोस्तों ये हमारे लिए बहुत अच्छी बात है। अब दोस्तों ये कितने समय पे 10 कार लॉन्च होगी, आने वाले 4 से 5 साल। तो दोस्तों आने वाले जो 4 से 5 साल है वो TATA MOTORS के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले, क्योंकि कंपनी डेट फ्री होगी, ठीक है, ऑटोमेटिक ड्राइविंग वाली कंपनी मतलब कार आने वाली है और साथ में 10 नए मॉडल आने वाले हैं दोस्तों TATA MOTORS के तरफ से इलेक्ट्रिक व्हीकल, क्योंकि इलेक्ट्रिक व्हीकल का जो चलन है अभी वो सबसे ऊपर है और जो पैसेंजर व्हीकल है अब वो धीरे-धीरे पीछे हटते देखने को मिल रहा है। तो बस अब यही है कि दोस्तों फटाफट से इनको क्या करना है, मार्केट कैप्चर करना है और जो इलेक्ट्रिक कार की मार्केट में डिमांड है उसको और बढ़ाना है, जिससे क्या होगा कि जो पेट्रोल और जो डीजल कार है वो क्या होगी दोस्तों, पीछे हटते देखने को मिलेगी। तो दोस्तों TATA MOTORS के तरफ से ये जो न्यूज़ है बहुत ही ज़ोरदार देखने को मिल रही है। तो एक तो ये न्यूज़ हो गई, सेकेंड न्यूज़ भी मैं आपको बताता हूँ। तो जो सेकंड न्यूज़ है उसको कवर करने के लिए मैंने फाइनेंशियल एक्सप्रेस की साइट को चूज़ किया है, क्योंकि यहाँ पर लिखा है राकेश झुनझुनवाला के फेवरेट स्टॉक TATA MOTORS में आ सकता है 26% का उछाल, ब्रोकरेज फर्म जेपी मॉर्गन का अनुमान। जेपी मॉर्गन ने बताया है, ठीक है, कि दिग्गज निवेशक राकेश झुनझुनवाला के फेवरेट स्टॉक TATA MOTORS का शेयर शुक्रवार मतलब सॉरी गुरुवार को इंट्राडे में ढाई परसेंट करीबन मजबूत हुआ था, लेकिन अभी इसमें 26% का उछाल आ सकता है। माना जा रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय ब्रोकरेज फर्म जेपी मॉर्गन का दरअसल जैगुआर लैंड रोवर ने एनवीडिया, जो मैंने अभी आपको न्यूज़ बताया है, टेक्नोलॉजी के साथ पार्टनरशिप की है, जिसके बाद TATA MOTORS के शेयर में यह उछाल देखने को मिला है। यह एक मल्टी, मल्टी मतलब आप बोल सकते हो कि मल्टी ईयर वाली जो पार्टनरशिप देखने को मिल रही है। पार्टनरशिप के तहत कंपनी अपने ग्राहकों के लिए next generation automatic driving system plus तैयार करेगी। तो दोस्तों आप देख सकते हो जो मैंने आपको अपडेट किया वही का वही यहाँ पर भी न्यूज़ है, ठीक है। लेकिन दोस्तों सबसे बड़ी बात यह कि जेपी मॉर्गन बोल रहा है कि स्टॉक 26% की यहाँ से उछाल लेगा। तो आप कैलकुलेट कर सकते हो कि पाँच सौ, सवा पाँच सौ रुपये का स्टॉक है अभी TATA MOTORS का, अगर यहाँ से 26% भागता है तो क्या हज़ार रुपये के ऊपर ये जा रहा है या नहीं। तो इस चीज़ को आप ज़रूर अगर फोकस में रखोगे तो आप लोगों के लिए बहुत अच्छा दोस्तों ये मौका देखने को मिलेगा, ठीक है। चलिए आज TATA MOTORS का क्या परफॉर्मेंस रहा वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो TATA MOTORS का स्टॉक आज करीबन डेढ़ परसेंट गिरा, चार सौ तिरानवे रुपये के आसपास ये स्टॉक क्लोज हुआ है। आप देख सकते हो चार सौ निन्यानवे रुपये पंचानवे पैसे का प्रीवियस क्लोज था, चार सौ अंठानवे पे ओपन हुआ, पाँच सौ दो रुपये पैंसठ पैसे का हाई लगाया और लो लगाया चार सौ इक्यानवे रुपये पचास पैसे। देखा जाए तो एक अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिला। लास्ट पाँच दिन में स्टॉक ने दो परसेंट की तेजी दिखाई है, लास्ट एक महीने में पाँच साढ़े पाँच परसेंट की गिरावट है। लास्ट छः महीने में अगर आप देखेंगे दोस्तों तो इस स्टॉक का मूवमेंट चौहत्तर परसेंट की तेजी दिखाया है। लास्ट एक साल में ही स्टॉक ने बहुत अच्छा रिटर्न अपने शेयर होल्डर को दिया है। और ओवरऑल के परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करता हूं तो कंपनी मार्केट में काफ़ी पुरानी है और अपने शेयर होल्डर को लगभग साढ़े चौदह सौ परसेंट का रिटर्न इसने दिया है। अब सबसे बड़ी बात यह है कि कभी-कभी ऑटो सेक्टर का दोस्तों जो मार्केट था वो पूरा डाउन हो चुका था। देन उसके बाद रिकवरी, रिकवरी के बाद पेंडेमिक, पेंडेमिक के बाद से फिर से एक बार जोरदार रिकवरी। तो देखा जाए तो बहुत ही अच्छा यहाँ पर परफॉर्मेंस हमें TATA MOTORS की तरफ से देखने को मिल रहा है। तो ज़रूर आप अपना फोकस TATA MOTORS के ऊपर लगा के चल सकते हो। तो ये जो न्यूज़ है दोस्तों, अगर ये आपको पसंद आया तो प्लीज़ दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार का धमाकेदार अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। और इस वीडियो को लाइक भी जरूर करिएगा। तो थैंक यू दोस्तों।